नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में अगर दो अलग-अलग धर्म के लोग हैं वो आपस में अगर शादी करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं। इसके लिए एक एक्ट है हमारे देश में, Special Marriage Act, तो हम इसको डिस्कस करेंगे, क्या-क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या-क्या इसके अंदर और ज़्यादा कमियां हैं जो उसको जो दूर करनी चाहिए, वो सरकार क्या-क्या कर सकती है, इसको हम जानेंगे। ये चर्चा जो है अभी हाल ही में क्यों आई सामने, क्योंकि स्वरा भास्कर ने जो शादी की है वो Special Marriage Act के तहत ही की है, इसलिए हम इसको डिस्कस कर रहे हैं। काफ़ी बढ़िया इशू है, आपको जानने के लिए बहुत कुछ इसमें मिलेगा। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों के लिए पीडीएफ के लिए बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, एक एक्ट आता है हमारे पास Special Marriage Act, उसे secular personal law भी कहते हैं, कई इसको Special Marriage Act 1954 ये भी नाम है इसका। ये एक तरीके से अल्टरनेट रूट प्रोवाइड करता है अगर दो अलग-अलग धर्म के जो लोग हैं, interfaith जो कपल हैं, वो आपस में शादी करना चाहते हैं। अभी हाल ही में जो आप देख सकते हैं Special Marriage Act के तहत ही स्वरा भास्कर और उनके जो पार्टनर हैं फराज जहर अहमद, मैंने उनका नाम सही से लिया उम्मीद करता हूँ, तो इन दोनों ने जो शादी की है वो Special Marriage Act के 1954 के तहत ही की है। तो ये जो है यहाँ पर स्पेशल एक्ट 1954 ये करंट में आता है और अब इसके बारे में जानेंगे कि क्या-क्या इसके आ, मतलब प्रोसेस है, एप्लीकेबिलिटी मतलब ये किस-किस पर लागू होता है, इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसान क्या हैं और इसमें जो भी कमियां हैं उनको क्या-क्या कैसे-कैसे दूर कर सकती है सरकार। फर्स्ट ऑफ ऑल हम तो जानते हैं इसके बारे में, इसका थोड़ा बहुत हम बैकग्राउंड जान लेते हैं। देखिए 1954 जो Special Marriage Act है वो एक तरीके से जो अलग-अलग धर्म के जो लोग हैं आपस में, या अलग-अलग धर्म के क्या, इवन जो अलग-अलग जाति हैं वो आपस में अगर शादी करना चाहते हैं तो उनको एक लीगल फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है। ये जो आप देखते हैं ना, नागरिक विवाह को नियंत्रित करता है Special Marriage Act, जहां पर राज्य जो है यानी कि जो धर्म की बजाय यहाँ पर मंजूरी और वरीयता जो है वो प्रदान करता है शादी को। आपने भारत के अंदर जैसे Special Marriage Act देखा, या भारत के अंदर आप पर्सनल लॉ भी देखते हैं, जैसे अ, Muslim पर्सनल लॉ हो गया, Hindu Marriage Act हो गया, तो जहाँ पर आप देखते हैं ना कि अ, खुद एक पर्सनल लॉ भी है हमारे पास। इसके अलावा अलग-अलग धर्म के जो लोग हैं आपस में शादी करना चाहते हैं उनके लिए भी एक एक्ट है। तो यहाँ पर हम देखेंगे ना कि नागरिक यानी जो लोग हैं या फिर धर्म में ही अगर कोई शादी कर रहा है तो इन दोनों को मान्यता देती है भारत सरकार। जो इस तरीके की जो चीज़ है वो एक यूके के अंदर भी है, यूकेज मैरिज एक्ट 1949, उसके तहत ही, उसके समान ही हम मान सकते हैं Special Marriage Act है। तो एक तरीके से आपको बताएं आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए कि हाँ भाई ये और कहीं है भी क्या, हाँ है, ब्रिटेन के अंदर आप देखेंगे कि 1949 सेम वैसा ही हमारे पास आ जाता है।
अब जो इसके बेसिक प्रोविज़न है यानी एप्लीकेबिलिटी, इसकी जो मैरिज है उसकी रिकग्निशन कैसे होती है, या फिर इसके अंदर क्या-क्या रिटर्न जो नोटिस है वो दिया जाता है, इसके अंदर इशू क्या है, उन सब के बारे में हम जानते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम एप्लीकेबिलिटी एप्लीकेबिलिटी के बारे में बात करते हैं। ये किस के, के ऊपर एप्लीकेबल यानी किस किस के ऊपर लागू होगा। देखिए इसके ये जो है वो लागू हर किसी के ऊपर होता है। भारत में अलग अलग धर्म के लोग हैं, हर एक धर्म के ऊपर ये लागू होता है, चाहे वो हिंदू हो, Muslim हो, सिख, ईसाई या जैन हो, कोई भी हो, उन सब के ऊपर ये लागू होता है। जो इसमें जो रिकग्निशन ऑफ मैरिज यानी विवाह की मान्यता, देखिए एक तरीके से ये जो Special Marriage Act है, जो शादी है उसके लिए रजिस्ट्रेशन यानी कि रजिस्ट्रेशन ऑफ मैरिज ये प्रोवाइड करवाता है, जहां पर विवाह को एक तरीके से कानूनी मान्यता मिल जाती है और विवाहित जोड़े को कई कानूनी लाभ मिल जाते हैं, उनको सुरक्षा मिल जाती है, जैसे कि विरासत का अधिकार, उत्तराधिकारी संबंधी अधिकार और सामाजिक सुरक्षा लाभ प्रदान, ये सब उसको मिल जाते हैं। एक और चीज़ इसके अंदर आपको ध्यान रखनी है कि Special Marriage Act के तहत अगर किसी, मान लीजिए ये मेल है और ये फीमेल है, ये दोनों शादी करना चाहते हैं, अलग-अलग धर्म के लोग हैं। अब ये मेल जो है इसने ऑलरेडी कहीं और शादी कर रखी है और फिर भी ये किसी और धर्म के से शादी कर रहा है, तो Special Marriage Act के तहत काम कर रहा है, तो भाई साहब वो अब शादी नहीं कर सकता। सेम इस फीमेल के ऊपर लागू, अगर इसने कहीं और शादी कर रखी है Special Marriage Act के तहत ये दोनों आपस में शादी कर, तो वो विवाह नहीं कर सकते। इस चीज़ को ध्यान रखना है। साथ ही साथ अगर उन होशो आवाज़ में अगर उन्होंने अपनी सहमति नहीं दी है तब भी वो शादी नहीं कर सकते। तो यहाँ पर इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा लिखित सूचना भी देनी जाती है। देखिए इसी Special Marriage Act का एक सेक्शन है फाइव, उसमें यह बात बोली गई है कि पक्षों को जिले के विवाह अधिकारी को एक लिखित सूचना देनी पड़ती है। अब वो तीस दिन देनी, तीस दिन पहले देना पड़ती है कि भाई हम शादी करने वाले हैं, और उस तीस दिन पहले भाई उन दोनों पक्षों में से, चाहे वो लेडीज़ का हो या जेंट्स का हो, उनमें से कोई एक जो है वो तीस दिन पहले उसी जिले में रह रहा हो। अब यहाँ पर सेक्शन फाइव ने तो ये बोल दिया कि आप एक लिखित सूचना दीजिए कि आप जो है वो शादी कर रहे हैं तीस दिन पहले मैरिज ऑफिसर को। अब यही सेक्शन सेवन जो है Special Marriage Act का ये बोलता है कि भाई अगर किसी को ये प्रकाशन में जाती है, मतलब कि सूचना मतलब प्रकाशित की जाती है कि हाँ देखिए इन इनकी शादी होने वाली है, अगर किसी को आपत्ति है तो आप अपनी आपत्ति जता दीजिए। यही सबसे बड़ी कमी है एक तरीके से। तो यहाँ पर सेक्शन सेवन ये बोलता है कि किसी को आपत्ति है तो वो आपत्ति जता सकते हैं, उसे अनुमति होती है आपत्ति जताने की। इसके अंदर आयु सीमा क्या होती है, देखिए इसके अंदर जो आयु सीमा जो कम से कम रखी गई है पुरुष के लिए तो इक्कीस साल है, महिलाओं के लिए अठारह साल रखी गई है। वैसे भी हर धर्म के लिए ये सेम होती है हमारे पास देखा जाए तो। अब बात करते हैं पर्सनल लॉ से ये कैसे अलग है। देखिए जो भी मुस्लिम विवाह अधिनियम 1954 है, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे अगर शादी करनी होती है तो एक तरीके से धर्म परिवर्तन करना पड़ता है। ऑब्वियसली Hindu Muslim मुस्लिम विवाह जो है, विवाह अधिनियम, उसमें बोला गया है कि आप किसी अलग धर्म से शादी कर ही नहीं सकते। सेम यहाँ पर भी है। तो अगर ये सब चीज़ें हैं तो आपस में शादी करने के लिए इनको अपना धर्म परिवर्तन करना पड़ता है, अपने अपने जो एक्ट है पर्सनल लॉ है उनके अकॉर्डिंग। लेकिन SMA की अगर हम बात करें तो वहाँ पर आप धार्मिक पहचान छोड़े बगैर ही, धर्म परिवर्तन किए बगैर ही आप क्या कर सकते हैं, शादी कर सकते हैं। हाँ, एक चीज़ जो है SMA यानी Special Marriage Act के अकॉर्डिंग आपको ध्यान रखनी है कि देखिए, एक बार अगर इस विवाह, इस अधिनियम के या इस एक्ट के तहत अगर आपने शादी कर ली, उसके पश्चात जो व्यक्ति है उसको विरासत के अधिकार, ध्यान से सुनना, विरासत के अधिकार के संदर्भ में परिवार से अलग मान लिया जाता है। तो एक ये चीज़ हमारे सामने आती है। अब SMA से संबंधित मुद्दे क्या हैं? जो सबसे बड़ा मुद्दा मैंने आप लोगों के आपके सामने बताया, देखिए विवाह, विवाह पर आपत्ति है। ऑब्वियसली 30 दिन पहले तो आपको बताना पड़ेगा। मान लीजिए आप शादी कर रहे हैं, जो interfaith मैरिज कर रहे हैं, तो वो अगर आप कर रहे हैं तो आपको 30 दिन पहले बताना पड़ेगा। 30 दिन पहले बताना पड़ेगा, तो अगर ऐसा करेंगे तो जिससे क्या होता है कि किसी ने सेक्शन 7 का फायदा उठाते हुए, सेक्शन 5 के तहत तो बताना पड़ता है, सेक्शन 5 सेक्शन 7 के तहत किसी ने अपनी आपत्ति जता दी, आपत्ति जता दी तो मैरिज ऑफिसर क्या करेगा, होल्ड पे डाल देगा। वो ये देखेगा कि जो उसने आपत्ति जताई वो सही है या गलत है, जब उसकी जांच कर लेगा तभी वो आगे बढ़ेगा। तो ये एक तरीके से आप देखें तो किसी को भी अगर मान लीजिए आपने कि यही स्वरा भास्कर और इनकी शादी <laughs> आपने जाके ऐसे झूठ मूठ में कर दिया, तो मान लीजिए उससे होगा क्या, उससे तो विवाह में देरी हो रही है, परेशान करने की तो हरकत है, आपको उससे कोई ऐतराज नहीं था, लेकिन परेशान करने के लिए आपने वो कर दिया। इसी को देखते हुए 21 जनवरी, अ, मतलब जनवरी 2021 में इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक फैसला सुनाया था कि अगर वो जो भी एक कपल है Special Marriage Act के तहत अगर शादी कर रहे हैं, अगर वो अपनी शादी को सोलमनाइज करना चाहते हैं तो वो एक तरीके से 30 दिन का जो एक अनिवार्य नोटिस है उसको प्रकाशित करने का विकल्प, मतलब कि नहीं करना उसका भी विकल्प वो चुन सकते हैं। गोपनीयता संबंधी चिंताएं भी हमारे सामने आती हैं। देखिए आपने नोटिस निकाल दिया, नोटिस निकाल दिया तो उससे क्या होगा, लोगों को पता चल रहा है, उनकी जो प्राइवेसी है उसका उल्लंघन ही तो हो रहा है। भाई एक व्यक्तिगत की जो एक व्यक्ति है या एक जो कपल है उसकी व्यक्तिगत जानकारी सबके सामने आ रही है, विवाह करने की उनकी योजनाओं का सब, सब चीज़ उनका खुलासा हो रहा है। तो आप देखिए तो उससे एक प्राइवेसी का उल्लंघन हो रहा है। एक जो एक इशू है जो वास्तव में काफ़ी ज़्यादा सीरियस है, सामाजिक कलंक यानी सोशल स्टिग्मा जो हम कहेंगे। देखिए हमारे देश में आप देखेंगे ना, अंतरजातीय या अंतरधार्मिक विवाह आज भी भारत के कई हिस्सों में आप देखिए ये स्वीकार्य नहीं है। आप अंतर्धर्म तो छोड़ दीजिए, आप इंटर जो ये कास्ट है अगर आप इसी में शादी करते हैं तो एक तरीके से आपको कैसे वहाँ पर ट्रीट किया जाता है, जो परिवार है, समुदाय है, एक तरीके से वो सामाजिक कलंक के या फिर भेदभाव की दृष्टि से उनको देखा जाता है। उन सब चीज़ों का उनको सामना करना पड़ता है। ये चीज़ें तो देखिए आने वाले टाइम में धीरे-धीरे होंगी। अब ऐसा नहीं है कि आप एकदम से जाएंगे और कहेंगे कि अरे ऐसा क्यों कर रहे हो, ये टाइम टू टाइम होती हैं। अब आप कहेंगे कि यार ये जो भी हैं बुजुर्ग हैं, जो भी समाज है, आप उनको देखते हैं, आप उनकी सोच एकदम से नहीं बदल सकते हो। आप कहेंगे कितनी पुरानी सोच के, ऐसा नहीं है।
वो पले बड़े वैसे हैं, उनका माहौल वैसा हुआ है, तो उनकी परवरिश वैसे हुई है। तो ये सब आप देखेंगे ना उनके स्टार्टिंग से ही है, ऐसा नहीं है कि रातों रात वो चीज़ें बदल जाएंगी, उनको टाइम लगता है। तो यहाँ पर आप ये सब चीज़ देख सकते हैं। अब क्या कर सकते हैं इसके लिए, तो एक मतलब कि Special Marriage Act में सरकार ये कर सकती है कि शादी करने का जो प्रोसेस है उसको आसान कर सकती है। कैसे कर सकती है? जो 30 दिन का जो आपने नोटिस पीरियड देखा, जिस जो एक तरीके से कंट्रोवर्सी जो है या फिर कहें कि एक जिससे विवाद उत्पन्न होता रहता है, जिसमें तीसरा पक्ष आएगा जो एक तरीके से हस्तक्षेप कर देगा, इंटरफेरेंस कर देगा। तो ये जो मुद्दा है, ये जो विवादास्पद मुद्दा है, एक काम करिए आप इसको खत्म कर दीजिए या फिर इसको एक विकल्प दे दीजिए ना, वैकल्पिक चुन, मतलब कि आप चुन सकते हैं, नहीं भी चुन सकते हैं, इसको एक तरीके से ऑप्शन में डाल दीजिए। दूसरा ये है कि रेज राइजिंग अवेयरनेस, मतलब कि जागरूकता बढ़ाना। भारत देखिए, भारत में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको Special Marriage Act के बारे में ही नहीं पता है। अब उनको नहीं पता है तो जिससे क्या होता है कि भैया उनका शोषण हो सकता है। ये मतलब कि बहुत सारी चीज़ें हैं जहाँ पर अवेयरनेस नहीं है, खासकर हम बात करें ग्रामीण इलाकों में जहाँ जागरूकता का अभाव है, तो सरकार यहाँ पर जागरूकता बढ़ाने का भी काम कर सकती है। उनके बता सकती है कि Special Marriage Act 1954 ये भी है, जिसके तहत जो है वो आप बिना धर्म परिवर्तन के शादी कर शादी कर सकते हैं, तो ये भी है। क्या तो ये था आज का टॉपिक, Special Marriage Act क्या है, interfaith मैरिज कैसे हो सकती है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को ये समझ में आया होगा। समझ में आया तो मुझे कैसे बता सकते हैं, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और कोई भी अगर आपके मन में डाउट है, कमेंट सेक्शन ओपन है, तो उसमें आप अपना डाउट उसमें लिख सकते हैं। पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.